हेलो ट्रेडर्स, तो welcome back to one more live trading video. हमने ऑलरेडी एक जीरो टू हीरो लेके रखा है। थर्टीन रुपीज़ का मेरे अप्रॉक्स बाइंग है, अभी थर्टी थ्री चल रहा है, मतलब बीस रुपये इसमें हो चुका है। मतलब आप बोल सकते हो समवेयर लाइक आपका बोल सकते हो टू हंड्रेड परसेंट के अप्रॉक्सीमेटली रिटर्न आ चुका है इसमें ऑलरेडी। नॉर्मली लाइव ट्रेडिंग के वक्त मुझे थोड़ा फोकस करने में डिफिकल्टी होती है तो मैं लाइव ट्रेडिंग नहीं कर पाता हूँ, लेकिन ये थोड़ा होल्डिंग का ट्रेड था, आराम से आपको लेके बैठना है। थर्टी थ्री का रेजिस्टेंस तो इसने ब्रेक किया है, थोड़ा और इसके ऊपर सस्टेन करेगा, अगर थर्टी, थर्टी के ऊपर सस्टेन करेगा तो ये फोर्टी फाइव का हाई निकालेगा और दिन का जो हाई है सिक्सटी सिक्स वो भी निकाल देगा इजीली। बस इसको अभी थर्टी के ऊपर सस्टेन करना है। देखते हैं, वेट एंड वॉच है बेसिकली। जीरो टू हीरो में काफ़ी टाइम मिलता है, कभी कभी स्पाइक आ जाता है, लेकिन आज तो मार्केट ऊपर तो चल रहा है लेकिन काफ़ी धीरे धीरे चल रहा है। तो अचानक से मुझे क्लिक हुआ कि चलो लाइव रिकॉर्ड करते हैं इस ट्रेड को अगर चल रहा है तो। इसके पीछे का लॉजिक बेसिकली मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर बोल दिया था। हमारा जो यूट्यूब एनालिसिस हम जो डेली करते हैं वहाँ पे मैंने इन डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि हमें बैठे रहना है मार्केट में, अगर रेंज बनती है तो सिर्फ अगर हाई ब्रेक होता है बाय करो सी जीरो टू जीरो के लिए, अगर लो ब्रेक होता है तो पुट बाय कर सकते हो, एक मोमेंटम मिलेगा। ऑलरेडी आप देखिए पैसा तो डबल आप बोल सकते हो टू हंड्रेड परसेंट रिटर्न आ चुका है ऑलरेडी। इसमें सिर्फ आपको वेट करना है। मुझे, मैं लग, मुझे लगता है कि मार्केट फोर्टी थाउजेंड तक, मतलब जो लेवल है बैंक निफ्टी स्पॉट या फ्यूचर, वहाँ तक जा सकता है, लेकिन उसमें बस एक ही आपको डिफिकल्टी है निफ्टी का, निफ्टी निगेटिव है सुबह से। तो मैंने प्रीमियम ग्रुप में भी एक पुट का ट्रेड दिया था जिसमें जो कि अच्छा नहीं चला, बेसिकली हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ थर्टी पॉइंट्स का वहाँ पे ऑप्शन में, but that is okay, like छोटा स्टॉप लॉस दिया है हमने वहाँ पे। वो निफ्टी को जो निगेटिवनेस था, मुझे लगा कि बैंक निफ्टी अगर दिन भर होल्ड कर रहा है, निफ्टी निगेटिव है, तो निफ्टी अगर थोड़ा ऊपर जाएगा तो वापस एक सेलिंग में आ सकता है, basically sell on rise situation हो सकती है निफ्टी में। तो इसलिए वहाँ पे वो सोच के बैंक निफ्टी में एक ईजी ट्रेड मिला था, लेकिन डेफिनेटली चला नहीं है। लेकिन Risk Management always there, stop loss तो हमेशा होता ही है। तो यहाँ पे अभी सिर्फ वेट करना है कि मार्केट अगर थर्टी के ऊपर होल्ड करेगा तो एक मोमेंट दिखा देगा। देखिए अभी ऑलरेडी टू हंड्रेड परसेंट चल रहा है। अगर सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड टच होता है निफ्टी के ऊपर तो उस केस में मे बी हमें निकलना पड़े, लेकिन उसके पहले अगर बैंक निफ्टी फास्ट मूवमेंट करके फोर्टी थाउजेंड तक लेके जाए तो एक काफ़ी बड़ा टारगेट दे देगा। तो डिपेंडिंग जहाँ भी मार्केट एक फर्स्ट रेजिस्टेंस को हिट कर देगा, तो because यहाँ पे तो देखिए आप चार्ट पे फोर्टी थाउजेंड काफ़ी पास है, लाइक हार्डली यहाँ से सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट्स ऊपर जाएगा तो बेसिकली आप बोल एटी पॉइंट्स ऊपर जाएगा तो आपको वो फोर्टी थाउजेंड लेवल टच हो जाएगा। लेकिन निफ्टी की बात की जाए तो निफ्टी ऑलरेडी seventeen thousand seven ninety के पास, मतलब दस रुपये दूर है बस, और सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड बेसिकली आपका रेजिस्टेंस जोन है। तो रिस्पेक्टिंग मार्केट मैं टेक्निकल एनालिसिस फॉलो करता हूँ, अगर आपको सीखना है तो बेसिकली आप मेरा जो लर्निंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। तो वहाँ पे आप फोर्टी फाइव, तो वहाँ पे आप बेसिकली उसको सीख सकते हो किसी ईजिली आप मार्केट को टेस्ट करके, मतलब रीड करके यहाँ पे उसके ऊपर ट्रेडिंग कर सकते हो।
काफ़ी स्लो मोमेंटम है, अपसाइड तो मोमेंटम है लेकिन काफ़ी स्लो है। ला-, आप लास्ट वीक भी उठा के देख लो, मार्केट तो ऊपर चल रहा है लेकिन the momentum is very slow. मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक फास्ट मूव 40,000 को टच करने के लिए या फिर उसके आसपास जाने के लिए, लेकिन वो अभी तक तो आते हुए दिख नहीं रहा है। चलिए होल्ड करेंगे और कुछ नहीं कर सकते, वेट एंड वॉच। और ये रैंडम ट्रेड नहीं, बेसिकली इसके ऊपर एक सेटअप है। सेटअप तो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ कि सेटअप स्ट्रेटेजी क्या है, लेकिन अगर आपको ये सेटअप स्ट्रेटेजी सीखनी है तो डेफिनेटली आप जो मेरा personal one on one training है उसको ज्वाइन कर सकते हो। होता क्या है, वहाँ पे मैं वन ऑन वन सिखाता हूँ, ग्रुप सेशन नहीं होते। मैं ग्रुप सेशन पे बिलीव नहीं करता हूँ क्योंकि वहाँ पे जो आपका ये होता है लर्निंग, वो फोकस नहीं होता है। 17,800 काफ़ी पास है, देखते हैं। चार्ट के ऊपर तो सब सही दिख रहा है, मल्टीपल चार्ट है और एक मेरे पास साइड में एक स्क्रीन है, उसके ऊपर भी मैं देख रहा हूँ कंटिन्यूसली। यहाँ पे बस आपको एक जनरल आइडिया देने के लिए कि बेसिकली किस तरह हम सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस यूज़ करके चार्ट के ऊपर बेसिकली Price Action का यूज़ करके आप इजीली ट्रेड ले सकते हो। Price Action का फ़ायदा ये होता है कि आपको रियल टाइम में एंट्री मिलती है, तो एक एग्जैक्ट लेवल होती है, वहाँ पे कन्फ्यूजन नहीं होता है। चलिए मार्केट ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। थोड़ा मैं अगर वीडियो काफ़ी बड़ा होता है तो बाद में इसको कट कर दूंगा, तो कोई डर, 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 डरने की बात नहीं कि घंटों वो वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, इसको फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा अगर लगा तो। चलिए वेट ही करते, मुझे नहीं लगता अभी फास्ट मूव आएगा। अगर आता है तो इसको मैं फिर वहाँ से देख लूँगा, आपको फिर वापस एक्टिव हो जाऊँगा। अभी तो इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड, मतलब मैं इसको अभी बंद करता हूँ माइक को, थोड़ा वेट करेंगे क्या होता है देखते हैं, ठीक है। तो अभी ऑलरेडी देखिए अगर निफ्टी 17,800 के आसपास आ चुका है तो मैं चाहता हूँ कि एटलीस्ट 40 पॉइंट्स बुक हो। 13 का एंट्री है तो 53 पे मेरा बेसिकली 40 पॉइंट्स हो जाएगा इस ट्रेड में। तो अगर मार्केट चला, अगर एक ब्रेकआउट आया तो समवेयर लाइक मुझे 54 के आसपास की प्राइस मिल जाएगी, तो वहाँ पे मैं टाइटली ट्रेल कर दूंगा। अगर मार्केट ऊपर चलता है तो और ऊपर ट्रेल करते चलेंगे टाइटली, यही फिर, फिर मेरे को मार्केट 53, 54 के आसपास निकाल देगा। लेकिन इनकेस अगर स्पाइक नहीं आता है और निफ्टी 17,800 जो कि अभी फर्स्ट एच होने वाला है, मुझे लगा पहले बैंक निफ्टी 40,000 टच कर देगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, निफ्टी फर्स्ट रेजिस्टेंस तक आ चुका है। तो अगर निफ्टी रेजिस्टेंस लेगा तो वहाँ पे पेशेंस चेक होगा, बैंक निफ्टी थोड़ा नीचे आके फिर अपसाइड मूवमेंट कर सकता है। लेकिन तब तक मेरा जो बेसिक डेली का टारगेट है वो तो हो रहा है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है ट्रेड को एग्जिट करने के लिए। मैं देखूंगा कि अगर स्पाइक मिला तो 54 के आसपास एग्जिट लेने की कोशिश करूँगा, नहीं तो फिर जो प्राइस है बेसिकली वहाँ पे मार्केट में मैं एग्जिट कर, कर दूंगा। तो समझ लाइक एटलीस्ट 40 के पास निकलेंगे, एट 54 का टारगेट रहेगा, 54 53 नहीं निकला तो मिनिमम फोर्टी, फोर्टी रुपीज़ जो कि ऑप्शन का प्राइस है वहाँ पे निकलने की कोशिश की जाएगी। देखिए seventeen thousand seven ninety nine almost eighteen thousand तक, मतलब सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड आ ही चुका है। वेट करते छोटा स्पाइक आ रहा है फोर्टी सेवन फोर्टी एट, थोड़ा रेडी रहेंगे फोर्टी नाइन फिफ्टी टू। देखिए ये मतलब यही स्पाइक की बात कर रहा हूँ, लेकिन मार्केट में वो स्पाइक अभी तक नहीं दिखा रहा है। एक बड़ा स्पाइक आना चाहिए, फास्ट मोमेंटम आना चाहिए, वो मुझे अभी तक नहीं दिख रहा है। I don't know why, because you can not time the market. आपको पता है होने वाला है लेकिन आप टाइम नहीं कर सकते वो कब आने वाला है, यही होता है। Fifty three point eight, fifty four, fifty four, okay, नहीं, नहीं निकला, चलो निकल गया, तुरंत निकल गया। मतलब बेसिकली मोमेंटम अब तक नहीं है, मे बी मोमेंटम आएगा लेकिन थोड़ा टाइम लगाएगा मार्केट। और ये 42 बेसिकली आपने कितना बुक किया, 1.1, हाँ काफ़ी अच्छा बुक हुआ है। यहाँ पे देखिए फोर्टी नाइन थाउजेंड फिफ्टी और फिफ्टी पॉइंट्स, फोर्टी टू तक जाएगा ये, लेकिन जाते वक्त बेसिकली कितना जाएगा। अभी एक रिजेक्शन दिखा के मार्केट 17,800 से अगर नीचे गिरता है और उसके बाइंग मोमेंटम दिखाएगा तो प्रीमियम और डीके हो जाएंगे। एंड अभी जो ऑलरेडी प्रॉफिट है मोर देन 300% बुक किया तो क्यों रिस्क लेना है। सिंपल इसी लॉजिक्स की वजह से मैंने अभी इसमें ट्रेड नहीं लिया है, बेसिकली इसे यहाँ पे काट दिया है। अगर 42 अगर पास में होता, लाइक 10-20 पॉइंट दूर होता था तो काफ़ी अच्छी बात होती थी। फिर मैं 17,800 की तरफ इतना नहीं देखता था, बैंक निफ्टी की तरफ देखता था। बैंक निफ्टी देखिए ऊपर चल रहा है, काफ़ी छोटे छोटे कैंडल्स, अगर बड़े बड़े कैंडल्स रहते थे तो डेफिनेटली 42 पे ही निकाल लेते हम मार्केट को, लेकिन वो कॉन्फिडेंस अभी तक बन नहीं पाया कैंडल्स को देखते हुए। मार्केट काफ़ी छोटे छोटे कैंडल्स बन रहा है, तो एक बड़ी रेड कैंडल आ जाएगी तो पूरा प्रीमियम निकल जाएगा ऑप्शन में से। ये होता है जीरो टू हीरो में बेसिकली आपको रिस्क लेके चलना है, जब मार्केट बड़ा मूव देगा तब देगा, जब नहीं दे रहा है तब आपको एटलीस्ट छोटे छोटे पॉइंट्स लेके निकलना है। लोग यही वही गलती करते हैं नॉर्मली, बड़ा मूव के लिए हमेशा बड़ा मूव बड़ा मूव बड़ा मूव, इसलिए छोटे छोटे मूव आते रहते हैं, they will never book. Maybe यही मूव आगे नहीं जा, आगे जाके बड़ा हो जाए, तो इसके लिए आपको ट्रेड में एंट्री करना पड़ेगा और उसको वहाँ तक आपको होल्ड भी करना पड़ेगा। तो चलिए एक समवेयर लाइक नॉर्मल हमने 1.1 बुक किया है, काफ़ी अच्छा ट्रेड रहा, more than 300%, it's a good profit for me at least. Profit wise capital wise 1.1 मतलब 1.1 लाख बुक हुआ है, जो कि इतना बड़ा अमाउंट नहीं, जस्ट लाइक नॉर्मल अमाउंट है। जीरो टू हीरो में एटलीस्ट आप बड़ा टारगेट देखते हो, लेकिन इन्वेस्टमेंट अमाउंट काफ़ी कम था। अगर आप देखते हो कि जो एक सेकंड मैं कैलसी पे करके देखता हूँ, 2700 क्वान्टिटीज़ और हमने 13 रुपीज़ के आसपास लिया था, तो 35,000 का इन्वेस्टमेंट था और उसके ऊपर 1.1 lakh, so quite a good trade मैं बोलूँगा इसको। तो अभी बस इतना ही आज के लिए, इतना मैं आशा करता हूँ आपको सीखे। बेसिकली मुझे बस आपको वीडियो से यही दिखाना था कि स्ट्रैटेजी सेटअप आप फॉलो कीजिए, कुछ सीखिए मार्केट से, टेक्निकल एनालिसिस को फॉलो कीजिए, Price Action को फॉलो कीजिए, आपको रिजल्ट दिखेगा।